असम में गुरुवार की शाम जब एक माइनर 14 साल की बच्ची साइकिल चलाते हुए ट्यूशन से वापस आ रही थी, तब तीन बाइक पर सवार हैवानों ने उसका रास्ता रोका और उसके साथ गैंग रेप किया। ये बन चुकी है आम लाइफ जो आजकल बार-बार सुनने को मिल रहा है। कोलकाता में भी महिला डॉक्टर के साथ दरिंदगी हुई, वहां भी प्रोटेस्ट हुआ। लापरवाह तरीके से उन्होंने किसी एक को इस रेप के दोष में गिरफ्तार कर लिया। अब इस तरह के केसेस के बाद दो अलग-अलग राज्यों में दो तरह की सिचुएशंस देखने को मिलती है। पहली आम जिंदगी, एक्यूज्ड को गिरफ्तार किया गया, उस पर केस चला, फिर जेल हो गई। अगर आरोपी माइनर हुआ तो कुछ राज्य सरकार उन्हें सिलाई मशीन इत्यादि देकर जानवर को इंसान बनाने की प्रक्रिया भी करते हैं। दूसरी सिचुएशन होती है मेंटोस जिंदगी। यहाँ रेप के तुरंत बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। अगले दिन उसे जेल ले जाते समय वो भागने की कोशिश करता है और फलस्वरूप वो मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। ये मृत्यु को प्राप्त होने वाला दृश्य अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग तरीके से हो सकता है। कभी कहीं पर वाहन पलटने से आरोपी मृत्यु लोक में पहुंच जाता है तो कभी भागते हुए अपराधी सुरक्षा बल अर्थात पुलिस के हाथ में जो यमराज रूपी अस्त्र जिसे बंदूक कहते हैं, उसमें से निकले गर्म लोहे का कारतूस जो तीव्र गति से घूमता हुआ आरोपी के मस्तिष्क में घुस उसे शव शैया पर लिटा देता है, या फिर दूर कहीं चाय के बागानों में आरोपी सुरक्षा बल के हाथों भागने के प्रयास में स्वयं को नदी के हवाले कर देने से भी यमराज उसे बहत्तर हूरों के समीप ले जाने का काम करते हैं। बाकी बहत्तर हूरें मिलती हैं या बहत्तर कोड़े, ये तो यमराज जाने। अगर बात अब भी समझ में नहीं आई तो शुरुआत में बताई कहानी में यही हुआ है कि जहां तीन लोगों ने जो नाबालिग बच्ची के साथ बलात्कार किया, अगले दिन उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। उसके अगले दिन उन तीनों को सुबह के साढ़े तीन बजे क्राइम सीन पर ले जाया जाता है। वो क्राइम सीन क्रिएट करना होता है जो कि इन्वेस्टिगेशन का ही एक प्रोसेस होता है। इस क्राइम सीन को रिक्रिएट करते हुए एक अपराधी तजफ्फुल इस्लाम वहां से भागने की कोशिश में नदी में कूद जाता है और जिसके बाद दो घंटे तक उसे नदी में खोजा जाता है और फिर मिलती है उस बलात्कारी की लाश। मामला सीधा है, पुलिस कस्टडी से भागता हुआ एक अपराधी मारा गया। सही कहा ना मामा? तो यहाँ पर आसाम जिसे माहिष्मती मान लिया जाए और यहाँ की बेटियों को अमरेंद्र बाहुबली, तो बाहुबली फिल्म का ये डायलॉग सटीक बैठता है कि जब तक तुम मेरे साथ हो मुझे मारने वाला पैदा नहीं हुआ मामा। बंगाल में हुआ इंसिडेंट आज भी राजनीतिक उथल-पुथल के बीच फंसा हुआ है। राजनीतिक पार्टियां असल आरोपियों से अब भी दूर हैं। जिस संजय को इस केस में पकड़ा गया है वो अपने स्टेटमेंट से मुकर गया है। उसका कहना है कि उसे फ्रेम किया जा रहा है। Mamta Banerjee खुद आंदोलन पर बैठ जाती हैं, लेकिन किसके खिलाफ ये हमें नहीं पता। ध्रुव राठी रेप पर एक संस्कारी वीडियो बनाता है, लेकिन उसकी अन्य पार्टियों के लिए चाटुकारिता अब भी खत्म नहीं होती दिख रही है। वो रेप के बारे में जितने स्टेटमेंट्स बताता है वो पिचानवे परसेंट बीजेपी के नेताओं के हैं, जो शर्मनाक है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन रेप से रिलेटेड स्टेटमेंट पर बात की जाए तो ध्रुव राठी सबसे घटिया स्टेटमेंट को कैसे भूल सकते हैं, जो मुलायम सिंह यादव ने दी थी कि लड़कों से गलती हो जाया करती है। कांग्रेस के नेताओं के घटिया स्टेटमेंट्स उसे याद नहीं आते हैं। Mamta Banerjee पर निशाना साधना उसकी मजबूरी बन जाती है, नहीं तो उसी के सब्सक्राइबर्स उसे साध देते। ऑफ कोर्स रेप होने के उसके बताए कारणों से जिसे वो मानने को तैयार नहीं है, उसे मैं इत्तेफाक नहीं रखता हूं। लड़कियों के लिए आज़ादी के नाम पर वो छोटे कपड़े पहनकर रात भर घूमने वाली लड़कियों को जायज़ ठहराता है, जो कि मेरे हिसाब से एक हद तक ठीक है, बट साथ ही वो भारतीय सभ्यता के तहत महिलाओं के कपड़े कैसे होने चाहिए उस पर कुछ नहीं बोलता, क्योंकि वो भारतीय है कहाँ, वो तो खुद विदेशी है। तो उसके देश में बिकनी पहन के घूमना नॉर्मल हो सकता है, हमारे देश में नहीं है। और प्लीज फेमिनिस्टों से आग्रह है कि वो अपने बेतुके तर्क देते हुए ये ना कहें कि हमारी मर्जी हम जो पहने। दो राज्य में एक ही समय पर हुई दो घटनाएं और दो फैसले। एक में फैसला तो तब हो जब सही आरोपी पकड़ा जाए और दूसरे में तुरंत आरोपी पकड़ा जाता है और तुरंत सजा। नहीं नहीं, मतलब भगवान सजा देते हैं, है ना मामा जी। असम में इस रेपिस्ट के मरने पर भी कांग्रेस का कहना है कि पुलिस हिरासत में आरोपियों की मृत्यु की तादाद बढ़ती जा रही है, जिसे कंट्रोल किया जाना चाहिए। अब कांग्रेस की छाती पर तो वैसे सांप लौट रहे हैं, लेकिन बेचारे जानते हैं कि ज्यादा कुछ बोलेंगे तो रगड़ दिए जाएंगे, क्योंकि मामला महिला सुरक्षा का है। आप हमें कमेंट करके बताइए कि असम और बंगाल में हुए दोनों बलात्कार के मामले में किस राज्य में पीड़िता के साथ असल न्याय हुआ है। जय हिंद, वंदे मातरम।